इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ DIY हाइलाइटर पाउडर किन उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि मेरे कोई भी नई इंट्रस्टिंग वीडियो आए वो कभी आपसे मिसना हो पाए यह जो DIY हाइलाइटर पाउडर है यह बहुत ही इसली घर में बन जाता है और इसका अफेक्ट और मार्किट वाले का अफेक्ट दोनों का जाहता सिमलर ही अफेक्ट रहता है सबसे पहले हमें हाँ पर चाहिए फेस पाउडर आप उसके बदले जॉंसन इन जॉंसन का बेबी पाउडर भी यूज़ कर सकते हो जो सेकंड प्रोडक्ट है वो है लेकमे का रोस पाउडर आप देख सकते हो यह कुछ इस तदा की पैकेजिंग में आता है जो थर्ड प्रोडक्ट है वो है शिमर यह मैंने हाँ पे एक सिल्वर शिमर लिया हुआ है यह मार्कित में आपको एजिली 20 रुपीज का पॉर्ट मिल जाएगा जो फोर्ट प्रोडक्ट है वो है गोल्डन कलर का शिमर यह भी पॉर्ट में ही आता है और यह भी आपको 20 रुपीज का पॉर्ट मिल जाएगा अब दिया वाई पाउडर हाइलाइटर बनाते हैं उसके लिए हमें सबसे पहले एक खाली बाउल चाहिए उसमें मैं एक स्पून वाई सोन पाउडर का डालोंगी अगर आपनी बेबी पाउडर लिया है तब भी आप एक स्पून बेबी पाउडर इसमें ले लिजे उसके बाद मैं इसमें वन स्पून रोस पाउडर का डालोंगी उसकी बाद मैं इसमें golden shimmer का pot पूरा empty कर दूँगी क्योंकि मुझे अपने highlighter में golden sheen ज्यादा चाहिए अब मैं इसमें 1 फोर स्पॉन silver shimmer भी डालूँगी क्योंकि मुझे silver shimmer की sheen कम चाहिए इसलिए मैं इसमें कम डाल रहे हूँ आप अपने golden डाल सकते हैं अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से mix कर लीज़े और यह बहुत ही easily आपस में mix हो जाती है अब आपका यह DIY powder highlighter तियार है इसका सबसे पहले demo में अपने हाथों पे आपको करके दिखा रही हूँ इसको आपको starting में थोड़ा ही लेना है उसके बाद आप इसको अगर build करना चाहते हैं तो आप इसके second layer लगा सकते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं जहाँ पर मैंने apply किया था हलका सा blend करते ही एक मेरे skin में sheen आ गई है एक highlight हो रहा है वो हिस्सा मैं आपको इसकी ज़्यादा shade लगा कर दिखा रही हूँ अब आप देख सकते हैं जहाँ जहाँ मैंने यह लगाया है वहाँ पर मेरे skin कितनी glow कर रही है कितनी shine आ रही है इसमें इस highlighter को आप बने body parts पर भी highlight करने के लिए लगा सकते हैं आप इसका थोड़ा सा amount लेके अपने foundation में mix करके आप अपने hands पे अपने legs पे apply कर सकते हैं ताकि उन पे अच्छी की sheen आ सके यह आप मेरे दोनों हाथों में difference लेख सकते हैं एक हाथ पर मैंने highlighter रगाया है और दूसरा हाथ कितना dull लग रहा है इस highlighter powder को आप एक container box में store कर सकते हैं अब मैं अपने face पे इसको demo करके दिखा रही हूँ आपको हलका सा ही यह लेना है extra को dust off कर देना है मैं एक brush की help से इसको लगा रही हूँ सबसे पहले मैं इसको अपने cheekbones पे लगा कर दिखा रही हूँ और मैंने बहुत ही कम amount में highlighter यूज किया है और आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत हलकी सी sheen आ गई है आप मैं इसको अपने brow bone पे भी लगा लूँगी इससे मेरी eyebrow एकदम uplift दिखेंगी यह बहुत ही easily blend हो जाता है इसको आप अपने forehead को, अपनी nose को, अपने cupids को, अपनी chin को highlight करने के लिए भी यूज कर सकते हैं यह था मेरा आज का DIY powder highlighter अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी इस वीडियो को like and share ज़रूर करिए मेरी इस वीडियो पर comment करिए और मेरे चैनल को ज़रूर subscribe करिए